देश में जान लेवा कोरोना वाइरस की दूसरी लेहर के बीच प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने आज राजधानी दिल्ली के एम्स अस्पताल में कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोस लगवाई है। से एक है जिससे हम वाइरस को हरा सकते हैं। अगर आप वैक्सीन लेने के योगे हैं तो जल्द ले। जल्द कोविन.gov.in पर अपना रेजिस्ट्रेशन कराए। पिये मोधी को टीके की दूसरी डोस पंजाब की नर्श निशा शर्मा ने दी। पिये मोधी को वैक्सीन देने के बाद सिस्टर निशा शर्मा ने कहा। पिये मोधी ने हमसे बात की कि ये आदगार लम्हा था, मुझे उनसे मिलने और उन्हें वैक्सीन लगाने का मौका मिला। वही आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि देश में वैक्सीन की अब तक 9 करोड से जादा डोस दी जा चुकी है। पिछले कुछ हफतों में भारत में फिर से कुरोणा के मामलों में जारी उच्छाल के बीच स्वास्त मंत्राले ने कहा कि प्रात्मिक्ता के आधार पर टीका करण किया जा रहा है, एक अप्रेल को टीका करण अभ्यान का तीसरा चरण शुरू हुआ है, जिसके तहट 45 साल य और नई लहर सबसे बड़ी चुनौती बनकर सामने आई है, यह बैठक आज शाम साड़े छे बजे होगी, वही कोरोना वाइरस की ताजा लहर अपके हर बनकर टूट रही है, पिछले सबी डिकॉर्ड तोड़ते हुए, बुद्वार को देश में सवा लाख से अधिक नए म मामले दर्च किये गए, राज्य सरकारों द्वारा ताजा आकडों के मुताबिक, पिछले 24 घंटे में देश में कुरोना वाइरस के 1,26,315 नए केस सामने आए, जबकि 684 लोगों की मौत हुई, कुरोना की इस ताजा लहर से महराश्टों सबसे अधिक प्रभावित है, बी से अधिक केस 24 घंटे में दर्च किये गए, इस वीडियो में फिल हाल इतना ही, देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए लोकमत हिंदी के यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें, अगर आप ए वीडियो फेस्बुक में देख रहे हैं, तो हमारे फेस्बुक पेच को फॉलो करें